दोस्तों कैसे हैं आप सभी उमीद है आप सभी अच्छे होंगे और आपकी दुआओं से मैं भी अच्छा हूँ दोस्तों डियलेड फोर सेमेश्टर का पेपर चल रहा है और जैसा कि आप लोगों का जो पहला पेपर हुआ है आरंभिक स्तर पर भासा एम गडी के पठन लेख होंगे तो फिर बल्ली ही बल्ली है कहीर अब और सकते है कि ऊद्फर के पूछे गए हैं से फिस्मित थे प्लोग कर सकते थे पहला जो प्रशन में सब्सक्राइब हो जाएगा चलिए अगला है कि स्वर के भेद हैं स्वर की कितने भेद होते हैं तीन होते हैं कि अगला क्रेशन है चो का उचारण स्थान तो आप सभी मैंने बताया था के टीयम के टीयम का उचारण सात थांतों चलिए अगला क्रेसन क्या है अब कहते हैं अगला क्रेशन है कि शूद्ध शब्द मैं कहते हैं इसमें से सुध्रसब आप लों का उजवल हो जाएगा क्योंकि उप्लस बराबर हो जाएगा अगला कर्शन नम्बर 6 सुनने को किसी संख्या से भागदेने पर भागफल आता है तो सुनने को किसी संख्या तो आपका उपर उप्त सभी होगा क्या आप लोगों कोई questions पढ़ा ही होगा कि भाग की संक्रिया में भाजक भागफल का दो गुना तथा सेस्फल का पांच गुना है है कि नहीं तो भाज क्या है तो आप देखे ही होंगे इस तरीके साब का प्रियक्स भी हो जाएगा अगला क्रिशन आप लोगों का है कि आरोही क्रम है आरोही क्रम मतलब क्या होता है छोटे से बड़ा आरोही क अग्ला question, question no.9, 475 में 4 अस्थान है, 4 कौन से स्थान पर है, 4, 7, 5 में देखे, यह इकाई, यह दाहाई, यह सैकडा, तो यह क्या है, 4 कौन से स्थान पर है, सैकडा के स्थान पर, ताप लोग आपसंट नमबर कौन से हो जाएगा, तीसरा हो जाएगा अगला क्या नमबर आपका दस्क बाइस का चौन तीस में गुड़ा करने पर गुड़न फल क्या होगा तो बाइस चौन के अठासी बाइस त्याई च्छाट और चा आठ कितना हो जाएगा चौन सब्सक्राइगा फर्स्ट पर चला जाएगा अगला है कि न भासा सिक्षड में शारिरिक शम्च्या है द्रिश्टी दोस्त चारड दोस्त रवड दोस्त आप लोगा कौन से हो जाएगा उपर युक्त सभी हो जाएगा ठीक है अगला क्रेशन है आपका वे शंख्याएं जो दो से पूर्ण रूप से विवाजित होती है विवाजित न शुरूत का मतलब होता है सुन करके लेख मतलब होता है लिखना जिसे हम लोग क्या करें सुन कर लिखें तो आप लोग का जाएगा सुन कर लिखना ठीक है राइट आंसर चलिए आगे बढ़ते हैं अगला क्वेशन किसी लेख या रचना के अंत में चिन प्रयोगत करते हैं किसी लेख या रचना के अंत में हम लोग क्या करते हैं इतिसी धम इतिस्री का चिन का प्रयोग करते हैं तो इन पंद्रा बहुवी कलपी में से आप लोग का कितना सही है कमेंट करके जरूर बताईएगा ठीक है चलिए आगे बढ़ते हैं अगला क्योशन आप लोग का अपने विचारों और भाओं का क्या करता है प्रकाशन करता है और लेखन क्या है आत्मा धिव्यक्ति का एक शत्व पूर्च साथ में तो बोल सकते हैं कि शष्षर के साथ करना आप एक तरीके से बोलते हैं और सहीत पढ़ते हुए अर्थ ग्रहन करने को शष्षर वाचन कहा जाता है ठीक है इस तरीके से लीटे सब्ध जिनके अंतिम वर्ड क्या होते हैं समान होते हैं या काब्य पक्तियों के अंतिम भाग में पाई जाने वाली जो वड़ों की समानता को ही हम लोग क्या बोलते हैं तुकांत सब्द बोलते हैं जैसे रहन आगे शहन शहन हम लिख दिये रहन शहन तो इसमें लास्ट अक्षर जैसे आपका नौ है इसमें भी नौन आप लोगों का क्या है आपका समान है वही होता है तो वह सब जिनके अंतिम वड़ समान होते हैं या कोई कविता भी आप पढ़िए राम रसायन तुम्हेर ब्यंजनों का उचारण करते समय वायू मुख के किसी ना किसी जो आंतरिक भाका इसपर्स करके निकल बाहर निकलती है उन्हें ब्यंजनों को से ले करके आपका जो पावर्ग होता है टूटल मतब 25 जो ब्यंजन होते हैं उसे हम लोग इसपर्सी ब्यंजन करते हैं ठीक है ह हलंत से आपका क्या विपड़ा है तो दोस्तों हलंत का मतलब होता है हलंत मतलब एक हलंत जीन वर्डों को स्वर्रहित करने में आप बोल सकते हैं हलंत का प्रयों किया जाता है ध्यान रखिएगा कि या फिर आप ऐसे बोल सकते हैं देखिए कि हलंत किसी वर्ड के आधे होने देवनागरी लिपी में इसे हलंत बोलते हैं और मल्यालम में इसे चंद्रकला भी बोलते हैं ध्यान रखेगा चंद्रकला इसी हलंत को भी बोला जाता है तो हलंत आप बोल सकते हैं जिन ब्यंजन के बाद हलंत चिन लगा दिया जाता है उस ब्यंजन में छीपा और शमाप्त ह हो जाता है इस तरीके से बोल सकते हैं अगला क्षेन 636 में दोनों छ्टो के स्थानी मानों का अंतर तो इस 6 का स्थानी मान क्या है जदेखे छे 36 में इस चे का इस चसो इसट्法 स्थानी मेन है ची तो 600 में से अगर आप 6 को घटाएंगे तो कितना आएगा 594 आजाएगा ते आपका अंसर हो जाएगा अगला क्वेशन देखे उश्म बेंजन क्या है उश्म बेंजन तो बोल सकते हैं कि ऐसा बेंजन जिनका उचारड करते समय वायू मुख में टकराकर क्या करती है उश्मा पैद क्वेशन चाहिए घडित सिक्षड के दो लक्شा बताइए चाहिए तब मतलब है किसी को हम जैसे बोलते हैके में बढ़ा है बढ़ा का मतलब क्या है बढ़ा आप ने बोल दिया ना तो गणीत में आ गया गए गडिति आधार पर ही का आगे उसे बहुत है झालीजिया है जिव को पार्जन समंधी मुल्यों का विकास करना कलात्मक मुल्यों का विकास करना तो यह सभी जो हता है गड़िती से छड़के दो लक्ष है ठीक है यही आप लिख सकते थे अगला है कि शंख्या पूरो तयारी से आप क्या समझते हैं तो बोल सकते हैं कि शंख्या पूरो तयारी आप बोल सकते हैं कि बच्चे को पढ़ाने के लिए उसके जो क्रिया कलाप होते हैं उन क्रिया कलापों के द्वारा जो तयारी की जाती है उसको पढ़ाने के लिए उसे संख्यापूर तयरी बोल सकते हैं या फिर आपने हम लोगों ने देखा होगा कि बच्चे के पास संख्याओं से संबंधित भरपूर अनभव होते हैं इन में से कई अनभव होता है सिधे तओर संख्याओं से जूड़े भी नहीं होते हैं परन्त यह सभी क्या होते हैं संख्या संबंधित यह यह क्या है चोटा है इन आधार ए पर तयारी है यह उसे हम लोग बोलते हैं संख्या पूरो तयारी काते हैं दोस्तों तो चलिए आगे बढ़ते हैं अगला है घटाना का आसे मतलब क्या होता है घटाना का आसे आप बोल सकते हैं किसी भी शंख्या में से ठीक है उसे ही हम लोग क्या बोलते हैं घटाना बोलते हैं या फिर बोल सकते हैं जब किसी संख्या या अंक को किसी दूसरी संख्या या अंक से कम किया जाता है उसे हम क्या बोलते हैं घटाना कहते हैं आरोही क्रम क्या बोलते हैं देखिए आरोही क्रम का मतलब क्या होता है जब दो या दो से अधिक भिन्नों को बढ़ते क्रम में रखा जाता है उसे आरोही क्रम कहते हैं रीश्वर का उचारण स्थान क्या है ध्यान दीजेगा तो रीश्वर का जो उचारण स्थान होता है वो इतने वर्ड होते हैं तो होता है य, y, y, w, v, u, t, s, r, k, y, y, w, v, u, t, s, r, q, p, o, y, n, y, l, k, j, i, h, g, f, e, d, c, b, a तो टोटल कितने वर्ड हो जाएंगे जड़ी एस टरीके के वर्ड जैसे मैंने बोल रहा हूं अगर इस तरीके के वर्ड विकास का बहुत जाता काम करते हैं आपका दिमाग बहुत तेज होगा केलकुलेशन बहुत तेज होगी इस तरीके से अटपटांग चीज़ों को हमें सब बोलना चाहिए इसलिए मैंने इसको बोला जाता है क्योंकि 26 तो सबको पता है लेकिन इस तरीके के वर्ड आगर आप यूज कर रहे हैं जैसे मैंने जड़ी एक डवी यूटी इस तरीके से आप ट्राइ करिए का बोलने का आप नहीं बोल सकते हैं मैं गारेंटी के साथ कर सकता हूं इन वर्डों का इस्तेमाल करने से ना हमारा जो दिमाग होता है ना बहुत तेज होता है आप उल्टी गिंती बोलिए जीरो सो एक नियांवे दो ठानवे तीन सतानवे चारशी आश 51, 52, 94, 93, 90, 90, 90, 91, 81, 88, 82, 83, 74, 85 85 इस सब चीजों को आप बोल रहे है ना आपका दिमाग बहुत तेज होगा गड़ी ता आप लोगों के लिए चुटकिल हो जायेगी इस बात को आप अगला थियान रखियेंगा अगला है कि लोग गीत से आप क्या समझते हैं क्यों नो जो के से बोल सकते हैं या लोग गित बोल सकते हैं लोग के लिए लिखे गए जो गीत होते हैं उन गीतों को लोक गीत बोलते ही तो प्रकर बताइये तो अनुश्वार होता अनुश्वार जिसको हम लोग क्या करते हैं इस तरीके से बिद्धी लगाते हैं एक होता है आपका अनुश्वार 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 अनुश्व करिए पत्र लेखन क्या है कविता के प्रकार बताई घोष धोन्य अंतर अंतर घोष धोनिया क्या होती है इसके भूत अच्छे तरीके से आ math आप लोगों को बता चुका है ठीक है ना कि अगला है आपका क्वेशन नमर आपका 35 है कि 48 अमरूत 6 बच्चों में बराबर बराबर बाटे गए प्रतेक बच्चों कितने अमरूत मिले तो 48 में क्या करेंगे भाई 6 से भाग देंगे तो कितना हो जाएगा आठ शक एड़तालीस आ जाएगा आठ ठीक है ना इस तरीके इस बच्चों को हासिल सही जोड किस प्रकार सिखाना चाहिए इसको अपनों को लिखना था संख्या किसे कहते हैं संख्याओं के प्रकार अशुद्धवाके के दो कारड़ क्या है बच्चों को मातराओं का सही ज्यान न होना एक इस तरीके साब बोल सकते हैं तो यही आप लोगों के प्रस्नत थे उमीद है आप लोगों के पेपर बहुत ही अच्छे हुए होंगे चैनल पर नहीं होगे तो सब्सक्राइब जरू कर सकते हैं और मैस की जो क्लासेस है उससे जुड़ना न भूलिएगा आप लोगों की जो क्लास है वह आप लोगों का लगभग हम साढ़े चार बज़े आपका कर देंगे ठीक है तो आप लोगों उसे देखिए का मस्त दोस्तों पेपर आउट वीडियो आप लोगी होगी पेपर वहीं से आएंगे तब मिलेंगे एगले वीडियो में तब तक के लिए जय हिंद वंदे मातरम